हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो नमस्कार, जय हिंद। लवक plastid, इसकी खोज हैकेल ने की थी। लवक की खोज हैकेल ने की थी और इसका शब्द सिमसर ने दिया था, हैकेल और सिमसर। लवक तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है हरित लवक क्लोरोप्लास्ट, दूसरा होता है वर्णी लवक क्रोमोप्लास्ट, और तीसरा होता है अवर्णी लवक ल्यूकोप्लास्ट। हरित लवक में हरित शब्द है, हरित का मतलब हरा, और लवक हरित लवक यानी कि प्लास्ट। इसमें पर्ण हरित होता है। हरित ये यहाँ शब्द भी आया हरित, और ये ये भी हरित, यानी कि हरित लवक में ही पर्ण हरित होता है। पर्ण मतलब पत्ती, पर्ण का अर्थ होता है पत्ती, तो ये पत्तियों में होता है। कहाँ होता है पर्ण हरित? जिसे क्लोरोफिल इंग्लिश में बोलते हैं, तो वो कहाँ होता है? पत्तियों में होता है। और ये पर्ण हरित हरा रंग का क्यों होता है? सॉरी, ये हरित लवक हरा रंग का क्यों होता है? क्योंकि हरित लवक में पर्ण हरित होता है। ये पिगमेंट है, पिगमेंट का मतलब वर्णक, वर्णक का मतलब कि रंग देने वाला, तो ये <clears throat> इसमें पर्ण हरित है इसलिए हरा रंग देता है। पर्ण हरित किसी को हरा रंग देता है? हरे हरित लवक को, इसलिए हरित लवक हरे रंग का होता है। वर्णी लवक, वर्णी, वर्ण का अर्थ होता है रंग, लवक, वर्णी लवक, तो वर्णी लवक मतलब रंग देने वाला लवक। इसमें कैरोटीन युक्त वर्णक होते हैं, कैरोटीनॉइड पिगमेंट। कैरोटीन युक्त वर्णक का मतलब कि जो विभिन्न प्रकार के रंग देते हैं। ये <clears throat> ये तो केवल हरा देता है, हरित लवक तो केवल हरा रंग देता है, लेकिन वर्णी लवक में बाकी सभी विभिन्न प्रकार के रंग वर्णी लवक देता है, क्योंकि वर्ण का मतलब होता है रंग। अवर्णी लवक, अ मतलब नहीं, अवर्ण मतलब रंग, जिसमें रंग नहीं होता है, यानी कि रंग क्यों नहीं होता है? क्योंकि इसमें पिगमेंट वर्णक होते ही नहीं है। अब वर्णक होते ही नहीं है तो इसमें कोई रंग नहीं होता है। अब जब कोई रंग नहीं होगा तो इसका रंग कैसा होगा? सफ़ेद होगा या भूरा होगा? तो वो तो रंग नहीं है क्या? नहीं। साइंस में सफ़ेद को और अथवा भूरे को रंगहीन बोलते हैं, वो रंग नहीं उसको बोलते हैं साइंस में। जैसे ये ये व्हाइट बोर्ड का, ये व्हाइट बोर्ड, ये मार्कर जो लिख रहे हैं वो नहीं जो, लेकिन व्हाइट बोर्ड का बैकग्राउंड कैसा है? सफ़ेद है, ये बैकग्राउंड सफ़ेद है, तो रंगहीन, साइंस की लैंग्वेज में इसे रंगहीन बोलेंगे, सफ़ेद नहीं बोलेंगे। तो अवर्णी लवक यानी कि जिसमें वर्ण नहीं होता है, क्योंकि वर्णक पिगमेंट नहीं होता है इसमें, तो इसलिए ये रंग नहीं देता है, सफ़ेद रंग का अथवा भूरे रंग का होता है। हरित लवक दो हरी झिल्ली को युक्त कोशिकांग है, जिसमें प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है। हरित लवक में ही प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण होने के लिए प्रकाश, सूर्य का प्रकाश की जरूरत पड़ती है और क्लोरोफिल की जरूरत पड़ती है, पर्णहरित की। तो क्लोरोफिल किसमें होता है? हरित लवक में ही होता है, इसलिए हरित लवक में ही प्रकाश संश्लेषण होता है। वर्णी लवक पुष्प, फल तथा पत्तियों को रंग प्रदान करते हैं।
पत्तियों पत्तियों को रंग कौन प्रदान करता है? हरित लवक प्रदान करता है, क्योंकि इसमें शब्द भी है पर्ण, पर्ण का मतलब पत्ती और हरित का मतलब हरा। हरा पत्ती किसके कारण होती है? पर्ण हरित के कारण, क्लोरोफिल के कारण। वो किसमें होता है? हरित लवक में। तो पत्तियों को रंग तो हरित लवक देता है, लेकिन बाकी सबको रंग कौन देता है? वर्णी लवक, क्योंकि इसमें विभिन्न प्रकार के रंग होते हैं ना। तो फूल, फूल का रंग लाल होता है, इसके पास लाल तो है नहीं, इसके पास कोई रंग नहीं है, तो इसे कौन रंग देगा? वर्णी लवक देगा। फल, फल भी लाल पीला कई प्रकार का होता है फल, तो फल <clears throat> हरित लवक के पास केवल हरा रंग होता है, इसके पास होता ही नहीं है, तो कौन रंग देगा? वर्णी लवक। और पत्तियों को भी, जो पत्तियां हरे रंग की होती है उसे तो हरणी हरित लवक रंग देता है, लेकिन बहुत सारे पौधों की पत्तियां लाल रंग की भी होती हैं, तो उन्हें कौन रंग देता है? ये वर्णी लवक। तो कहने का मतलब है कि हरा रंग की बात है तो हरित लवक देगा, बाकी सभी रंग वर्णी लवक देगा, और अवर्णी लवक कोई रंग नहीं देगा, यानी कोई रंग नहीं देगा मतलब सफेद या भूरा। अवर्णी लवक मनुष्य सॉरी अवर्णी लवक मुख्यतः जड़ों में पाए जाते हैं, जो भोजन संग्रहण का कार्य तथा अमीनो अम्ल को वसीय अम्ल में बदलने का कार्य करते हैं। जड़ें किस प्रकार की होती है? भूरे रंग की होती है जड़ें, लाल और हरे तो होती नहीं है, जड़ें भूरे रंग की होती हैं। तो जड़ें भूरे रंग की होती है तो ये अवर्णी लवक के कारण होती है, उसमें अवर्णी लवक रंग देता है उसे, क्योंकि ये भूरा और सफ़ेद रंग ही देता है, और भूरा सफ़ेद रंग को रंगहीन बोलते हैं ना, इसलिए। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे टमाटर का पहले छोटा होता है तो सफ़ेद रंग का बिल्कुल होता है, थोड़ा बड़ा होता है हरे रंग का हो जाता है, और जब पक जाता है पूरा तो लाल रंग का हो जाता है। तो कौन सा लवक इसमें बदलता है? तो सबसे छोटा होता है बिल्कुल, जब फूल से फल बनता है टमाटर तो सफ़ेद रंग का होता है, तो उस समय सफ़ेद रंग कौन देता है? सफ़ेद रंग कौन देने वाला है? अवर्णी लवक, ल्यूकोप्लास्ट देने वाला है। जहाँ भी ल्यूको शब्द देखें उसका अर्थ होता है रंगहीन या सफ़ेद, क्योंकि साइंस में मैंने कभी बता चुका हूँ सफ़ेद को रंगहीन बोला जाता है, तो उस समय अवर्णी लवक होता है। टमाटर जब बड़ा होता है तो हरा रंग का हो जाता है, जब हरा रंग का होता है तो हरा कौन देता है? हरित लवक देता है। और जब पक जाता है तो लाल हो जाता है, तो लाल लाल कौन देता है? वर्णी लवक देता है। कैरोटीन, कैरोटीन क्या है? यह नारंगी रंग का वर्णक है। कैरोटीन, कैरेट मतलब गाजर, तो कैरेट से ही कैरोटीन बना है। कैरोटीन यानी कि जो वर्णक, जो पिगमेंट गाजर में होता है। गाजर किस प्रकार का होता है? नारंगी रंग का गाजर होता है, तो इसलिए कैरोटीन कैसा रंग देता है? नारंगी रंग देता है। यह प्रकाश संश्लेषण के समय क्लोरोफिल के अवशोषित प्रकाश का संचय करता है। प्रकाश संश्लेषण के समय प्रकाश का अवशोषण तो हरित लवक करता है, ये नहीं करता है, लेकिन हरित लवक जब प्रकाश का अवशोषण कर लेता है तो इसको स्टोर करने का कार्य, संचय करने का कार्य कैरोटीन करता है। एक होता है जेंथोफिल।
अगर ऐसा करता है तो ये कहाँ होगा? तब पत्तियों में होगा। जेंथोफिल, जेंथोफिल क्या है? यह पीले रंग का होता है। जेंथोफिल ये पीले रंग का वर्णक है जो पत्तियों में उपस्थित ये भी होता है। ये सूर्य के प्रकाश के उस तरंग दैर्ध्य को अवशोषित करने में सक्षम होता है जो हरित लवक नहीं कर पाता है। सूर्य के प्रकाश को अवशोषित कौन करता है? हरित लवक करता है। उसको स्टोर कौन करता है? कैरोटीन करता है। लेकिन कुछ ऐसे भी रंग हैं जिन्हें हरित लवक अवशोषित नहीं कर पाता है, कि उसके पहुंच से बाहर होती है। उन तरंगों को, उन प्रकाश के उन रंगों को कौन अवशोषित कर लेता है? जेंथोफिल अवशोषित कर लेता है। ये टाइट बनाता है। जेंथोफिल तीन प्रकार का होता है, एक होता है कैंथाजेंथिन, एक जियाजेंथिन और एक ल्यूटिन। ये तीन प्रकार का जेंथोल होता है, जेंथोफिल होता है। इसके बारे में डिटेल्स में नहीं पढ़ेंगे, आपके सिलेबस से नहीं है, में नहीं है, तो फिर भी आप बस इतना याद करें कि जेंथोफिल तीन प्रकार का होता है, कैंथाजेंथिन, जियाजेंथिन और ल्यूटाजेंथिन। आपसे ये पूछा जा सकता है कौन सा जेंथिल के प्रकार नहीं है। अन्तःप्रद्रव्यी जालिका, Endoplasmic Reticulum ER, इसकी खोज पोर्टर ने की थी। जाली, जाली जब बोड़े बोरी में बांध के जब जाली लेकर जाते हैं स्टेशन पर, तो उस जाली को कौन लेकर जाता है? पोर्टर, मतलब कुली आते हैं और कुली कहते हैं चलो हम पहुंचा दे रहे हैं ट्रेन तक, तो कुली आते हैं, कुली लेकर जाते हैं। तो इसकी खोज, जाली की खोज, जालिका की खोज किसने की थी? पोर्टर ने की थी। ये संपूर्ण कोशिका द्रव्य में फैली होती है जो कोशिका के आंतरिक कंकाल का निर्माण करती है। हमने बताया कि जिस प्रकार से कंकाल यानी कि हड्डियों का कंकाल हमारे शरीर में एक निश्चित ढांचा बनाता है, उसी प्रकार से कोशिका के अंदर अंतःप्रद्रव्यी जालिका कोशिका के लिए एक निश्चित ढांचा बनाती है। ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, ये आप देख रहे हैं। ये दो प्रकार की होती है, एक ये और एक ये। जाली प्रकार की सब आप दिख रहा है, जाली प्रकार के दूसरे दूसरे में उलझी हुई। तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका दो प्रकार की होगी, एक ये और एक ये। इसमें राइबोसोम्स देख रहे हैं आपको, छोटे छोटे कण आपको दिख रहे हैं, ये सब छोटे छोटे कण दिख रहे हैं सब, यानी कि ये राइबोसोम्स के कण है। तो ऐसी एक जालिका जिसमें राइबोसोम्स के कण मिलते हैं वो वाली, और एक ऐसी जालिका हो गई जिसमें राइबोसोम राइबोसोम्स के कण नहीं मिलते हैं। इसके बाहर आप देखें तो राइबोसोम्स के कण नहीं मिल रहे हैं इसके बाहर, और इसके अंदर वाले में राइबोसोम्स के कण मिल रहे हैं। तो <clears throat> दो प्रकार की जालिका होती है, एक खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका रफ ER, और एक चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका Smooth ER. खुरदरी, खुरदरी क्यों हो जाती है? क्योंकि इसमें कण मिलते हैं, राइबोसोम्स के कण मिलते हैं, और राइबोसोम्स के कण ही खुरदरा, उसे खुरदरा बना देते हैं। तो इसलिए पर राइबोसोम्स, राइबोसोम्स चिपके रहते हैं, जो प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करते हैं। राइबोसोम्स क्या करते हैं हमने बताया, जहां भी आप सब देखें राइबो, राइबोज और राइबोसोम्स, उसका अर्थ होता है प्रोटीन का संश्लेषण, प्रोटीन से संबंधित होता है वो। तो ये खुरदरी क्यों होती है, ये जालिका रफियार खुरदरी क्यों होती है? क्योंकि इस पर प्रोटीन के कण चिपके होते हैं, प्रोटीन राइबोसोम के कण चिपके रहते हैं, और राइबोसोम क्या करते हैं? प्रोटीन का संश्लेषण करते हैं।
ये Smooth ER चिकनी क्यों होती है? ये चिकनी क्यों होती है? क्योंकि इस पर राइबोसोम्स कण नहीं दिख रहे हैं आपको, कहीं भी राइबोसोम्स कण नहीं दिख रहे हैं, यानी कि राइबोसोम्स चिपके नहीं रहते हैं, और राइबोसोम्स चिपके नहीं रहते हैं इसलिए यहाँ प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है। जब प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है तो किसका संश्लेषण होता है? स्टेरॉइड का संश्लेषण होता है। जहाँ प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता स्टेरॉइड का संश्लेषण होता है। इसके भीतर का स्थान लेमेन कहलाता है, ल्यूमेन। जैसे एक जालिका है यहाँ, ये ये जालिका इस प्रकार से है और बीच बीच में थोड़ा सा खाली स्थान आपको दिख रहा है, यहाँ भी थोड़ा सा खाली स्थान आपको दिख रहा है। ऐसे बहुत सारे जगह थोड़ा सा खाली स्थान मिल जाएंगे अंतःप्रद्रव्य जालिका में, उसे ल्यूमेन बोलते हैं। अब खुरदरी अंतःप्रद्रव्य जालिका रफ यार खुरदरी क्यों होती है? क्योंकि इस पर राइबोसोम्स के कण चिपके रहते हैं और राइबोसोम्स का क्या करता है? प्रोटीन का निर्माण करता है। और जब प्रोटीन बन जाता है, प्रोटीन क्योंकि यहाँ प्रोटीन बनता है और जब प्रोटीन बनता है इसलिए ये अस्थायी अधिक अस्थायी होती है, क्योंकि इनका पास खुद का प्रोटीन होता है, तो केंद्रक के पास भी होती हैं इसलिए अस्थायी होती है। और चिकनी अंतःप्रद्रव्य जालिका इनके पास प्रोटीन नहीं होता है तो केंद्रक से दूर होती हैं, ये अस्थायी होती हैं। इसी को देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। खुरदरी अंतःप्रद्रव्य जालिका और चिकनी अंतःप्रद्रव्य जालिका। खुरदरी अंतःप्रद्रव्य जालिका ये कणिकामय अंतःप्रद्रव्य जालिका इसे बोलते हैं। कणिकामय क्यों? क्योंकि इसी पर राइबोसोम के कण चिपके रहते हैं, चिकने के पास नहीं चिपके रहते हैं तो इसे अकणिकामय अंतःप्रद्रव्य जालिका बोलते हैं। अकणिका मतलब जिसमें कणिका नहीं है। खुरदरी ये कोशिका झिल्ली तथा प्रोटीन का संश्लेषण करती है। खुरदरी के पास राइबोसोम्स चिपके रहते हैं इसलिए वो प्रोटीन का निर्माण करते हैं, प्रोटीन का संश्लेषण करते हैं। राइबोसोम्स प्रोटीन का संश्लेषण करने के लिए होते हैं और कोशिका झिल्ली जो है वो प्रोटीन से ही मिलकर बनी होती है, इसलिए कोशिका झिल्ली का ये निर्माण भी करते हैं। चिकनी अंतःप्रद्रव्य जालिका इनके पास राइबोसोम्स चिपके नहीं रहते हैं इसीलिए तो ये चिकनी होती है, राइबोसोम्स नहीं होते हैं और जब राइबोसोम्स नहीं होते हैं तो ये ये लिपिड का संश्लेषण करती है और कार्बोहाइड्रेट का। तो जो हम लोग पोषण में पढ़ेंगे, जो फूड एवं पोषण चैप्टर में हम लोग जो भोजन खाते हैं उसमें मुख्य रूप से तीन चीज़ें खाते हैं, सीपीएल, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और लिपिड, तीन चीज़ें खाते हैं, और भी खाते हैं लेकिन मुख्य रूप से तीन चीज़ें खाते हैं, सीपीएल, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और लिपिड। तो प्रोटीन का संश्लेषण कौन करती है? खुरदरी वाली। बाकी कार्बोहाइड्रेट और लिपिड का संश्लेषण कौन करती है? चिकनी वाली। खुरदरी अंतःप्रद्रव्य यानी कि रफ या या केंद्र के पास होती है, अभी हम लोगों ने देखा, और केंद्र के पास होती है तो अधिक अस्थायी होती है। अधिक अस्थायी क्यों होती है? क्योंकि इसके पास प्रोटीन का संश्लेषण होता है। और चिकनी वाली केंद्रक से दूर होती है और दूर होती है, संश्लेषण प्रोटीन का नहीं होता है तो कम अस्थायी होती है।
कुछ डब्ल्यूबीसी में यह जालिका एंटीबॉडी भी बनाती है, यानी कि rough ER जो है एंटीबॉडी भी बनाती है, क्योंकि एंटीबॉडी भी प्रोटीन से बनता है। एंटीबॉडी वो डिफेंस सिस्टम वाले चैप्टर में पढ़ेंगे उसके बारे में। और चिकनी अंतर्प्रद्रव्य जालिका Smooth ER यकृत कोशिकाओं में जालिका ऐसे एंजाइम बनाती है जो कुछ निश्चित यौगिकों को निरावित कर सकता है, जो कुछ निश्चित यौगिकों को पहचान करके उसे डेक्टिफाइड कर देता है। ऐसी जालिका ऐसा एंजाइम बनाती है। ये कौन बनाती है? ये स्मूथ वाली। अग्नाशयी कोशिकाओं में इंसुलिन का निर्माण करती है और ये मस्तिष्क कोशिकाओं में हार्मोन्स का निर्माण करती है, यानी कि चिकनी वाली हार्मोन्स का निर्माण करती है मस्तिष्क कोशिकाओं में, और ये वाली इंसुलिन का निर्माण करती है अग्नाशयी कोशिकाओं में।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।